हेलो बच्चों, welcome back to CUET 24/7 and I am Ayushi ma'am, your mentor for chemistry. और uh, मैं बात करना चाहती हूँ कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जो आप लोग को पता नहीं है लेकिन वो इंपॉर्टेंट है। तो Delhi University में कुछ स्पेसिफिक टाइप का कोटा होता है जो कि आपके दो कोटे होते हैं, एक तो आपका ECA QUOTA होता है और एक आपका Sports QUOTA होता है। ECA QUOTA का मतलब अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज के कोटे की बात की जा रही है, और अगर मैं Sports QUOTA की बात करूँ तो बेसिकली वो Sports जैसे नाम बता रहे हैं उसी कोटे की बात करी जा रही है, ठीक है। ECA कोटे की अगर मैं बात करूँ तो कुछ बच्चे हैं जिन बच्चे होते हैं जो आपके डांस में अच्छे होते हैं, जो आपके म्यूजिक में अच्छे होते हैं। हाय एवरीवन, जल्दी से एक बार सेशन को शेयर कर देंगे। तो आप लोग मतलब जो बच्चों ने डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या स्टेट लेवल पे या नेशनल लेवल पे अपनी इन एक्टिविटीज़ के दम पे सर्टिफिकेट्स लिए हुए होते हैं तो उनके लिए स्पेशल सीट्स जो होती हैं वो रिजर्व्ड होती हैं। और उसमें मतलब जैसे कोई बच्चा है जो म्यूजिक जो Sports में अच्छा है भाई, अगर वो ट्वेल्थ में वो पढ़ाई नहीं हो पाई है, वो क्रिकेट अच्छा खेलता है, क्रिकेट नेशनल लेवल तक खेला है, स्टेट लेवल तक खेला हुआ है, लेकिन ऑब्वियसली वो खेला है तो उसके मार्क्स थोड़े कम है, तो उस केस में CUET का मार्क्स की भी वेटेज है, बट इवेंचुअली आपके कुछ सर्टेन एक टेस्ट है और एक सीट्स है जिसके बेसिस पे आप लोग को डायरेक्टली Delhi University में एडमिशन मिल सकता है, राइट। तो सारे बच्चे यार एक बार सेशन को शेयर कर दो, यहाँ पे सेशन को एक बार लाइक कर दो, और मैं यहाँ पे एक बार आपको बस बता देना चाहती हूँ कि क्या आपका ये कोटा है और इसमें कैसे एडमिशन आप लोगों के होने वाले होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं क्या है ये कोटा, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगी, आप देख सकते हैं कि आपका ये रिसेंट ट्वीट है मनस प्रतिम गोहेम का, उन्होंने बोला है कि जो Delhi University में एडमिशंस है उसमें जो ट्रायल्स है, आप देखो Sports कैटेगरी और यूसी ECA दोनों कैटेगरी में अगर आपको एडमिशन चाहिए इन द कोटा तो आप लोगों को यहाँ पे ट्रायल्स देने पड़ते हैं, ठीक है। ट्रायल्स होते हैं, अगर Sports है तो आपको Sports के ट्रायल्स होंगे, अगर म्यूजिक है तो म्यूजिक के ट्रायल्स होंगे, तो राइट ये सारे आप लोग के ट्रायल्स होंगे, ठीक है। ये ट्रायल्स जो है ECA और Sports कैटेगरी के लाइकली हैं कि आपके 10 अक्टूबर के बाद हो। देखो 10 अक्टूबर आपकी डेट है आपकी फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग के रिजल्ट की, right. First round of counselling के रिजल्ट की डेट है और इस रिजल्ट के साथ, इस डेट के साथ ही आप लोगों का यहाँ पे ट्रायल्स भी कंडक्ट करवाए जाएंगे और ये ट्रायल आपके फिजिकली होंगे, राइट। इसके लिए अगर किसी बच्चे को इस कोटा में अप्लाई करना है तो उसको फिजिकली Delhi University जाना पड़ेगा और वहां पे ये एक वेन्यू होगा कि यार यहाँ पे आपको ट्रायल देने हैं, वहां पे आपका ट्रायल होगा, उस ट्रायल के बेसिस पे आपको मार्क्स मिलेंगे और उस मार्क्स के बेसिस पे आप लोगों को एडमिशन मिलेगा, ठीक है बच्चों। तो ये एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस रहने वाला होता है उन सभी बच्चों के लिए जो Sports या यार आप लोग सेशन को एक बार शेयर कर दो, सारे के सारे बच्चे, इतने सारे बच्चे यहाँ पे है नहीं, गायब हो चुके हैं, सभी के सभी एक बार सेशन को शेयर कर देंगे। करेक्शन विंडो आज आज मोस्ट प्रोबेबली आप लोग की ओपन हो जानी चाहिए, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये आपका पहला ट्वीट था और दूसरे ट्वीट की अगर मैं बात करूं तो उन्होंने क्या बोला, उन्होंने बोला कि अगर आपको एडमिशन चाहिए ECA और Sports, Sports कोटे में तो 25% वेटेज आपके CUET स्कोर को दी जाएगी। फॉर एग्जांपल अगर 200 में से एक बच्चे के 100 नंबर हैं तो 100 में से उसकी जो मेरिट उठाई जाएगी इसका 25% और यहाँ पे आपकी 75% आपके सर्टिफिकेट के नंबर होते हैं यहाँ पे कुछ, और एक ट्रायल के नंबर होते हैं, ठीक है। तो इन दोनों की एक कंबाइंड मेरिट बनेगी, ठीक है। और 25% नंबर, अगर आपको 200 नंबर चाहिए तो 200 में से 25% अगर मैं बोलूं तो 25% अगर मैं बोलूं तो यहाँ पे 50 नंबर, 50 नंबर आपके CUET स्कोर के लगेंगे, 50 में से उसको कन्वर्ट कर दिया जाएगा और जो बचे हुए नंबर है यानी कि 150 मार्क्स, 150 मार्क्स आपके यहाँ पे CUET के 50 नंबर लगने वाले हैं और 150 मार्क्स आपके ट्रायल्स और सर्टिफिकेट के लगने वाले हैं, ठीक है। ये आपका फॉर्मेट रहने वाला है उन बच्चों के लिए जो आपके इस कोटे में एडमिशन लेना चाहते हैं, ठीक है। सो जितने भी बच्चे, अगर आप लोग अच्छे हो, अगर आप लोगों के पास Sports का कोई सर्टिफिकेट है, जो अगर आप लोगों ने, मैंने आपको फॉर्म भर के दिखाया था तो वहां पे मैंने दिखाया था कौन कौन सी कैटेगरीज है, उन कैटेगरीज में अगर आप लोगों के पास Sports का कोई सर्टिफिकेट है, बास्केटबॉल हो गया, फुटबॉल हो गया, बैडमिंटन हो गया, एथलेटिक्स हो गया, आ, कुछ भी लॉन टेनिस हो गया, इन सब Sports में अगर आपने स्टेट लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या फिर आप लोगों ने अपने नेशनल लेवल पे, और याद रखना कॉन्सिक्यूटिवली वो 3 साल के 3 ईयर के सर्टिफिकेट मांगेंगे कि यानी कि 2017 में सर्टिफिकेट होना चाहिए, 2018 में होना चाहिए, 2019 में, 3 साल के सर्टिफिकेट्स आपके लगने वाले हैं अगर आप लोगों को Sports कैटेगरी में एडमिशन चाहिए। और अगर आप लोगों को नॉर्मल, अगर आप लोगों को नॉर्मल ECA कैटेगरी में वहां पे एक ही सर्टिफिकेट लगेगा जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल का है या फिर स्टेट लेवल का है या फिर नेशनल लेवल का है। तो ये बातें हैं जो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी। ऑल्सो आप लोगों को समझना है यहाँ पे कि both ECA and sports quota only the certificate issued. देखो टाइम पीरियड क्या है, अगर आपके सर्टिफिकेट 1 अप्रैल 2017 से 30 जून 2022 के बीच में सर्टिफिकेट्स हैं बोथ Sports और EC के, तो ये सर्टिफिकेट्स ही आपके वैलिड होंगे यहाँ पे एडमिशंस के लिए, ठीक है। तो इन दोनों कैटेगरी में अगर आपको एडमिशन चाहिए तो आपके पास सर्टिफिकेट होने चाहिए जिनकी डेट होनी चाहिए 1 अप्रैल 2017 से 30 जून 2022 के बीच में, राइट। सो आई होप सभी बच्चों को ये बात क्लियर है and this is what I wanted to convey to all of you. ये जो बातें हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है एंड अगर किसी को ECA या Sports कैटेगरी से और भी कोई डाउट है तो वो कमेंट कर सकता है, या किसी और स्पेसिफिक कैटेगरी के एडमिशन के रिगार्डिंग कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। आई होप आप लोग को ये समझ में आया होगा कि ECA और Sports कैटेगरी में अगर आपको एडमिशन लेना है तो आपको ट्रायल्स देने पड़ेंगे जिसकी डेट 10 अक्टूबर के बाद की है, और साथ में CUET का स्कोर भी वहां पे काउंट किया जाएगा, लेकिन 25% CUET स्कोर को वेटेज दी जाएगी और 75% आपके बाकी के परफॉर्मेंस को जो आपने ट्रायल में करा है, प्लस आपके सर्टिफिकेट नेशनल लेवल का है तो ज्यादा मार्क्स होंगे, स्टेट लेवल का है तो कम होंगे, डिस्ट्रिक्ट का है तो और कम होंगे। साथ ही में आपको ये सर्टिफिकेट्स जो है इनकी डेट्स उन्होंने बोल दी है कि अगस्त से 2017 से आपके जून 2022 के बीच के ये होने चाहिए। सो आई होप आप लोगों को क्लियर होगी ये बात। किसी को कोई डाउट है तो कमेंट कर सकता है एंड प्लीज सभी के सभी बच्चे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे ताकि मैक्सिमम बच्चों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके।